ये हमने एक सॉइल मॉइस्चर मीटर बनाया है, जिसको आप कहीं पे भी सॉइल के मॉइस्चर को चेक कर सकते हैं। इसके, इसको इंडिकेट कराने के लिए हमने एट डिफरेंट LEDs लगाई हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो एट स्टेप्स में हमने डिवाइड कर दिया है एक रेफरेंस लेवल से, यानी जो भी आपको थ्रेशोल्ड वोल्टेज सेट करना है वहाँ पे आप इस पोटेंशियोमीटर के थ्रू इस एलईडी को ऑन करा सकते हैं, इसको डिप करा के। उसके बाद जैसे जैसे उसका मॉइस्चर बढ़ता जाएगा उस कंडीशन में ये एलईडी, वो नेक्स्ट वाली एलईडी ऑन होती जाएगी। फाइनली जब मैक्सिमम लेवल हो जाएगा मॉइस्चर का, उस कंडीशन में ये एलईडी ऑन हो, हो जाएगी। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने सेंसर को सीधे वाटर के अंदर डिप कर दिया, यानी मॉइस्चर लेवल मैक्सिमम है, तो उस कंडीशन में जो मैक्सिमम हाइट पे एलईडी है वो ऑन हो गई है। और जैसे जैसे मॉइस्चर लेवल कम होता जाएगा, आप देख सकते हैं एलईडी के पैटर्न को, ये उसको फॉलो करेगा, यानी जब मिनिमम हो जाएगा तो सिर्फ एक एलईडी ऑन रहेगी और मैक्सिमम पे सबसे मैक्सिमम वाली एलईडी जो है वो ऑन हो जाएगी। तो इसको मॉइस्चर मीटर की तरह हम यूज़ कर सकते हैं, जहाँ भी हमें सॉइल के मॉइस्चर को या फिर आ, किसी तरह के मॉइस्चर को सेंस करना है उसके अंदर इसको हम डिप करा सकते हैं। इसमें पावर सप्लाई के लिए मल्टीपल ऑप्शंस हैं, क्योंकि हमने एक ब्रिज रेक्टिफायर लगा रखा है यहाँ। तो ब्रिज रेक्टिफायर क्या करता है, सप्लाई, एसी सप्लाई अगर आपने दी है तो उसको डीसी में कन्वर्ट कर देता है, और अगर आपने डीसी सप्लाई दी है तो उसको सही पोलैरिटी में कन्वर्ट करके आउटपुट पे देता है। यानी इसके दो बेनिफिट हैं, एक तो पोलैरिटी मेंटेन करता है और सेकेंडली वो सप्लाई को डीसी में कन्वर्ट करता है। तो इस तरह से आप किसी भी तरह का सोर्स दे सकते हैं, बैटरी लगा सकते हैं, अडॉप्टर लगा सकते हैं, या फिर आप ट्रांसफार्मर भी लगा सकते हैं। तो इस कंडीशन में हमें प्रॉपर पावर सप्लाई मिलेगी। यहाँ पे एक पावर सप्लाई को इंडिकेट कराने के लिए एक एलईडी भी लगी है और यहाँ पे एक पोटेंशियोमीटर हमने लगाया है जिसके थ्रू हम इसको कैलिब्रेट कर सकते हैं। जो हमारी आईसी है जो कि एलिमेंट है इसको रीड, इस सिस्टम को चलाने के लिए, वो है LM3915 IC। ये एक वोल्टेज के लेवल को चेक करती है और डिफरेंट डिफरेंट लेवल पे अलग अलग पिन्स पे आउटपुट जनरेट करती है। अब हम देखते हैं इस किट को हमें कैसे बनाना है। इसको बनाने के लिए जो भी रिक्वायर्ड कंपोनेंट्स और पीसीबी बोर्ड है वो सब हमारी तरफ से आपको प्रोवाइड किए जाएंगे।
और इसके अलावा जो टूल्स हैं वो आपके पास होने चाहिए। फॉर एग्जांपल आपके पास एक वायर कटर होना चाहिए जिसका यूज़ हम करेंगे जो एक्स्ट्रा पिंस होते हैं कंपोनेंट्स को वो कट करने के लिए। ये एक अलाइनर है जो यूज़ किया जाएगा कंपोनेंट्स को रिमूव करने के लिए। इन केस अगर आपको रिमूव करने की ज़रूरत पड़ती है तो उस कंडीशन में इसको हम यूज़ कर सकते हैं। मल्टीमीटर है ये। मल्टीमीटर को हम यूज़ करते हैं डिफरेंट अलग अलग पर्पज़ के लिए। जैसे आप वोल्टेज चेक कर सकते हैं, क्वांटिन्यूटी चेक कर सकते हैं पीसीबी बोर्ड पे, किसी भी कंपोनेंट को चेक कर सकते हैं। तो इन डिफरेंट पर्पजेज़ के लिए हम उस मल्टीमीटर को यूज़ करेंगे। और इसके अलावा जो सोल्डरिंग टूल्स होते हैं, जैसे एक मल्टीमीटर, एक सोल्डरिंग आयरन, एक सोल्डरिंग वायर, ये सारे आपके पास होने चाहिए। तो आप इसको काफ़ी ईजिली बना सकते हैं। इसको बनाने से पहले आप इस वीडियो लेक्चर को पूरा देखेंगे और फिर उसके बाद आपको जो शीट दी गई है उससे आप मैच कराएंगे, उसके बाद इसको बनाने के लिए प्रोसीड करेंगे। तो हम देखते हैं अब इसमें कौन-कौन से कंपोनेंट्स लगे हैं, उनकी क्या वर्किंग है। देन हम सीखेंगे कि इसमें कैसे कंपोनेंट्स को हमें माउंट करना है इस पीसीबी बोर्ड पे और किस तरह से उनकी सोल्डरिंग करनी है। ये सबसे पहला कनेक्टर कंपोनेंट है हमारा पावर जैक। ये बैरल जैक यहाँ पे हमने लगाया है जहाँ पे जहाँ हमें पावर सप्लाई इनपुट पे देना है। तो यहाँ पे पावर सप्लाई कनेक्ट करने के लिए आप एडॉप्टर यूज़ कर सकते हैं या फिर यहाँ पे बैटरी या कोई भी सोर्स यूज़ कर सकते हैं जो कि यहाँ से सीधे सीधे कनेक्ट हो जाएगी। और इसके बाद ये एक स्विच लगाया हमने, पावर स्विच ऑन ऑफ करने के लिए पावर सप्लाई को। देन एक ब्रिज रेक्टिफायर हमने लगाया है। इसका काम सप्लाई को एसी को डीसी में कन्वर्ट करना। अगर इनपुट पे आपने ट्रांसफार्मर लगाया है तो सप्लाई को ये डीसी में कन्वर्ट कर देगा। अगर आपने बैटरी लगाया है तो उसको ये सही पोलैरिटी में मेंटेन करके आउटपुट पे देगा। देन एक कैपेसिटर हमने लगाया है, इसका काम फिल्टरिंग का होता है, यानी जो भी सप्लाई आ रही है अगर रिपल्स हैं उसमें कोई भी तो उसको वो फिल्टर करके आउटपुट पे देगा। देन एक seven eight zero five, seven eight zero nine I C हमने लगाई है जो कि नाइन वोल्ट आउटपुट पे देती है, जिससे हमारा पूरा ये सर्किट रन करता है। तो ये ओवरऑल यूनिट हमारी पावर सप्लाई यूनिट है। इसके अलावा ये एक L M three nine one four I C है, वन फाइव सॉरी। इस आई सी का काम होता है वोल्टेज को रीड करना, इनपुट पे जो भी वोल्टेज आता है और उसके अकॉर्डिंग LEDs को ड्राइव करना, यानी नंबर ऑफ वोल्टेज लेवल अगर ज़्यादा होगा तो अलग अलग LEDs यानी उससे अपवर्ड एलईडी ऑन होगी। और इसका इनपुट हमने दिया है मॉइस्चर सेंसर के थ्रू, यानी मॉइस्चर सेंसर ये है हमारा, इसकी कंडक्टिविटी बढ़ती जाती है बढ़ती जाती है जैसे जैसे मॉइस्चर लेवल बढ़ता जाता है और उस कंडीशन में इसका वोल्टेज भी बढ़ता जाता है और उस वोल्टेज के अकॉर्डिंग ये LEDs को ऑन करता है। यहाँ पे रेफरेंस वोल्टेज सेट करने के लिए हमने एक जीनर डायोड लगा रखा है और इस आईसी की के को कैलिब्रेट करने के लिए हमने यहाँ पे एक पोटेंशियोमीटर लगा रखा है और ये एक एलईडी हमने लगाई है जो पावर सप्लाई को इंडिकेट करेगी। तो ये सारे वर्किंग हैं हमारे कंपोनेंट्स की। अब हम देखते हैं सारे कंपोनेंट्स हमें इस बोर्ड पे कैसे लगाने हैं। तो इस पीसीबी बोर्ड को आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें आप देखेंगे दो लेयर्स हैं। ये टॉप लेयर है जिधर से हमें कंपोनेंट्स लगाने होते हैं, ये बॉटम लेयर जिधर से हमें सोल्डिंग करनी है सारे कंपोनेंट्स की। तो सबसे पहले पावर जैक हमें हम यहाँ लगाएंगे और इसकी यहाँ सोल्डिंग कर लेंगे, जैसा आप वहाँ देख सकते हैं। उस बोर्ड में जैसे सारे कंपोनेंट्स लगे लगे हैं एग्जैक्टली वैसे ही सारे कंपोनेंट्स हमें इस बोर्ड पे भी लगाना है। इसके बाद ब्रिज रेक्टिफायर हमें लगाना है। रेक्टिफायर को लगाते समय आप पोलैरिटी का ध्यान रखेंगे क्योंकि इसमें इनपुट आउटपुट प्लस पोलैरिटी दोनों चीज़ों का हमें ध्यान देना होता है। तो आउटपुट पे जो पॉइंट आना चाहिए पॉजिटिव सिंबल के साथ, वो इस कॉर्नर पे आना चाहिए। आप देख सकते हैं प्लस सिंबल बना हुआ है, यानी रेक्टिफायर जो भी आप लगाएंगे उसका पॉजिटिव पिन ये यहाँ आना चाहिए, पॉजिटिव आउटपुट इस पॉइंट पे। और या फिर आप सब देख सकते हैं जो सबसे बड़ी वाली लेग होती है वो वही लेग होती है पॉजिटिव वाली, वो इसी पॉइंट पे आनी चाहिए जब आप लगाएंगे तो। देन कैपेसिटर को लगाते समय भी हमें ध्यान रखना है क्योंकि ये पोलर कैपेसिटर है तो इसमें ये पॉजिटिव पिन है, ये नेगेटिव है, तो पॉजिटिव वाला इस तरफ रहेगा, नेगेटिव अंदर बाहर की तरफ रहेगा। तो इसी तरह से हमें ये लगाना है। देन एक seven eight zero five I C लगानी है। तो आईसी को लगाते लगाने के दो तरीके हैं, या तो आप जैसा इसमें दिख रहा है आपको वैसे लगा सकते हैं, एक बेस हमने पॉजिटिव लगाया हुआ है उसके ऊपर आईसी लगा दी है, या फिर आप चाहें तो डायरेक्टली इस आईसी को इसमें लगा के उसको उसकी सोल्डिंग कर सकते हैं। इसको लगाने के बाद आ, आ, लगाने से पहले आप ध्यान देंगे कि इसका जो फेस है वो इसी तरफ होना चाहिए, यानी डायरेक्शन इसी तरह से होना चाहिए जैसा इसमें दिख रहा है। देन ये रेजिस्टेंसेस हैं, इनको आप किसी डायरेक्शन में लगा सकते हैं, लेकिन उनकी वैल्यूज आप शीट से मिला लेंगे, वो उसी के अकॉर्डिंग लगानी है। जीनर डायोड भी है, इसमें भी आपको ध्यान रखना है। इसमें जो ब्लैक वाली स्ट्रिप होती है वो आप देखेंगे इसमें कैथोड होती है, वो वो इस तरफ होनी चाहिए और दूसरी पिन यहाँ होनी चाहिए। ये पोटेंशियोमीटर है जो कि इन तीनों पॉइंट पे कनेक्ट होगा जैसा इसमें दिख रहा है। इस आईसी को लगाने से पहले उसका हम बेस लगा लेते हैं। बेस लगाने का एडवांटेज ये होता है कि आईसी ख़राब नहीं होती है, इनकेस अगर ख़राब भी हो जाए तो उसको हम चेंज कर सकते हैं। और इस आईसी को लगाने से पहले आप देखेंगे यहाँ भी एक कंपोनेंट लगा है रेजिस्टेंस, जो कि आप यहाँ लगा लेंगे। देन उसके बाद ही इस बेस को माउंट करेंगे। और इसके डायरेक्शन को हमें ध्यान रखना होगा कि यहाँ जो कट बना है इस, इस बेस में वो इस तरफ होना चाहिए, तभी हम यहाँ लगाएंगे इसे। और इसके बाद LEDs जितनी भी हैं सबको लगाने से पहले हमें ध्यान देना होगा उनकी डायरेक्शन का, यानी LEDs के दो टर्मिनल्स होते हैं, ये बड़ा वाला लेग एनोड कहलाता है, छोटा वाला कैथोड। तो एनोड सबका बाहर की तरफ रहेगा इन जितने भी यहाँ LEDs लगानी है, और यहाँ पे भी एनोड का डायरेक्शन यही रहेगा। तो इस तरह से सारे कंपोनेंट्स लगा लेंगे हम। और यहाँ पे मॉइस्चर सेंसर लगाने के लिए एक टू पिन कनेक्टर हमें लगा लेना है। आप किसी भी डायरेक्शन में इसको लगा सकते हैं, ये डायरेक्शनल नहीं होता है, यानी टू पिन कनेक्टर हम सिंपली यहाँ लगा लेंगे। और इसको लगाने के बाद इसके दो दो पॉइंट से आउटपुट लेके हम इस सेंसर को कनेक्ट कर देंगे। तो ये कनेक्शन करने के बाद जो इसमें जंपर वायर्स लगाए गए हैं आप देख सकते हैं, एक जंपर वायर यहाँ लगाया गया है, एक जंपर वायर यहाँ लगाया गया है। तो कोई भी आप सिंपली एक जंपर सिंपल वायर लेके इन इन सारे पॉइंट्स पे लगा सकते हैं। ये सब लगाने के बाद आप एक बार पावर सप्लाई चेक कर लेंगे इसका, और देन हम इसे यूज़ करेंगे। पावर सप्लाई चेक करने के लिए आप मल्टीमीटर को 20 वोल्ट की रेंज में रखेंगे और यहाँ पे आउटपुट हम चेक करेंगे। ये आप देख सकते हैं 9 वोल्ट के अराउंड, नाइन एग्जैक्टली नाइन वोल्ट आ रहा है, seven eight zero nine I C लगा रखी है। तो वोल्टेज पॉइंट अगर हमारा सही है तो सिस्टम हमारा प्रॉपरली ऑपरेट होगा। यहाँ पे लग यूज़ करने से पहले आप इससे कैलिब्रेट कर लेंगे कि ये एटलीस्ट एक एलईडी ऑन हो जाए, उसके बाद फिर इसे हम ऑपरेटिंग मोड में लाएंगे।